नमस्कार, Kiran'sKitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने बहुत ही आसान तरीके से बगैर माइक्रोवेव, बगैर ईस्ट या बगैर किसी तामझाम के आसान तरीके से बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे ही नान घर पर बना के तैयार किए हैं। देखिएगा, आपको मैं पास से दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया इसकी सिकाई हुई है और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी ही हमारी थाली बनके तैयार हुई है। इसी के साथ में मैंने मटर पनीर की सब्जी भी बनाई थी, तो उसी के साथ हमारी प्लेट बनकर बिल्कुल तैयार है। तो लग रही है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ही खाने की प्लेट हमारी। बहुत आसान रेसिपी है, आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए। और अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बगैर देर किए जल्दी से इस मज़ेदार नान को बनाना शुरू कर लेते हैं। आज हम बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसे ही नान घर पर बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स उसके लिए एक बाउल में मैंने मैदा लिया है, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच शक्कर और एक चौथाई चम्मच ही मैंने इसमें Baking Soda लिया है। आधा Cup दही है। अब एक बड़ा बाउल मैंने ले लिया है, इसमें हम मैदा डाल देंगे, शक्कर, नमक, Baking Soda, दही और एक Tbsp Oil डाल देंगे। इससे हमारे नान बहुत बढ़िया सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से हाथ से हम मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। और फ्रेंड्स इसका अब हमें आटा गूंथ के तैयार करना है। तो आटा गूंथने के लिए आप या तो गुनगुना दूध ले सकते हैं या गुनगुना पानी ले लीजिए, उससे हमें आटा गूंथना है। ठंडा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मैंने गुनगुना पानी लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालते जाएंगे और इसका हम सॉफ्ट आटा गूंथ के तैयार कर लेंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, हमने एकदम सॉफ्ट मैदा गूंथ के तैयार कर लिया है। अब दो तीन बूंद इस पर हम Oil डाल लेते हैं और Oil को अच्छे से फैला के एक बार इसे फिर से थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे इस तरह से। अब हम दस मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं, फिर हम नान बनाएंगे। मैदे ने आराम कर लिया है। एक बार फिर से थोड़ा सा हम इसे मसल लेंगे।
इस तरह से अब इसके हम पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। तो हाथ में थोड़ा सा हम सूखा मैदा ले लेंगे और इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। और इसे फ्रेंड्स इस तरह से करते हुए नीचे हम ऐसे ऐसे ले लेंगे तो इसकी लोई अच्छे से बन जाएगी। इस तरह से ऐसे गोल कर लेंगे। बस पेड़ा तैयार है हमारा। अब सूखा आटा इस पर हम लगाकर और इसका Naan बना के तैयार करते हैं। बेल लेंगे। सूखा मैदा हमने इसमें डाल दिया है और जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे हम इसमें फिर से हटा देंगे। फ्रेंड्स, आप Naan को या तो ओवल शेप में बेल सकते हैं या फिर गोल शेप में भी बेल सकते हैं, तो आपकी इच्छा, जैसा आप शेप चाहें वैसा बेल सकते हैं। तो बस इसे बेल कर तैयार कर लेते हैं। मैंने थोड़ा सा ओवल शेप में बना के तैयार किया है। अब इसी के साथ में थोड़ा सा ये जो कलौंजी के दाने होते हैं फ्रेंड्स, कलौंजी प्याज के जो बीज होते हैं, इसे हम डाल देंगे। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा। और थोड़ा सा धनिया पत्ती कट करके रखी थी मैंने, इसे डाल दिया। और एक बार फिर से बेलन से हम हल्के हाथ से इसे फिर से बेल लेते हैं। देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने इसे एक बार बेल लिया है ताकि धनिया और ये जो कलौंजी है इस पर हमारे Naan पर ऊपर से थोड़ा सा चिपक जाए। गैस पर मैंने तवा भी गर्म होने के लिए रख दिया है। आज का जो Naan है हम घर पर बिल्कुल जो हमारा सिंपल सा लोहे का तवा होता है उसी पर बनाने वाले हैं। अब ये जो हमारा बिला हुआ पोर्शन है और इस पर जो हमने ये धनिया पत्ती और कलौंजी लगाई है, इसे हम हाथ पे ले लेंगे इस तरह से। और ये वाला जो पोर्शन है जिस पे कुछ भी नहीं लगा है, इस पे हम हाथ से थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि हम तवे पर अगर इसको रखेंगे तो ये तवे पर चिपक जाएगा। नॉन स्टिक तवे का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि उस पर फिर हमारा Naan अच्छे से नहीं चिपकेगा। तो बस पानी का हमने इस पे हाथ लगा दिया है। अब हम इसे गरम तवे पर डाल देते हैं। तवे पर हमने Naan को डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे इसमें इस तरह से बबल्स भी आने लगे हैं। गैस की फ्लेम को हमने बिल्कुल मीडियम पर रखा है। थोड़ी सी देर हम इसे नीचे से अच्छे से सेकने देंगे। फिर तवे का जो हैंडल है ना, इसे पकड़कर हम गैस की फ्लेम पर जैसे कि हम रोटी सेकते हैं उसी तरह से इसे सेकेंगे। दो तीन मिनट हमने इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेकने दिया है। अब ये तवे का हमने हैंडल पकड़ा है और गैस की फ्लेम को देखिएगा हमने बिल्कुल मीडियम पर ही रखा हुआ है। अब हम इसे इस तरह से सेक लेंगे। बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे ही हमारा ये Naan बनके तैयार हो जाएगा।
देखिएगा फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल पास से आपको दिखाती हूँ कि हमारे Naan की सिकाई कितनी बढ़िया हुई है। एकदम गुलाबी इस पे चित्तियां पड़ गई है। और अब हम इसे तवे पर रख के और बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। देखिएगा पीछे से भी इसकी सिकाई कितनी बढ़िया हुई है। तो मीडियम फ्लेम पर रखकर अगर हमने इसे बनाया तो ये इस तरह से मज़ेदार बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसा ही हमारा Naan बनके तैयार हो गया है। लग रहा है ना बहुत ही बढ़िया। देखिए अब हमें इसे फिर से गैस पर सेकने की जरूरत नहीं है। अगर आपका Naan इतना अच्छा सिकाई नहीं है आपको समझ में आती है तो आप थोड़ा सा गैस की फ्लेम पर रोटी की तरह उसे थोड़ा सा सेक लें तो भी आपका Naan बहुत बढ़िया बनेगा। अब फ्रेंड्स इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इस पर मेल्टेड बटर लगाएंगे। बटर को मैंने पिघला के रखा है, चम्मच से लगा देंगे। आप चाहें तो बटर के बदले घी भी लगा सकते हैं, लेकिन हमारा ये ButterNaan बनके तैयार हुआ है तो हम बटर लगा देते हैं। और फ्रेंड्स जैसे भी और भी हम जो Naan बनाएंगे तो बस एक के ऊपर एक इसी तरह से बटर लगाते हुए रख देंगे तो हमारा बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार Naan घर पर ही बनकर तैयार हो गया। देखिए एकदम पास से भी आपको दिखाती हूँ, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। तो कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी, पनीर की सब्जी या मिक्स दाल, उसके साथ आप इसे सर्व कीजिए तो घर में ही आपको रेस्टोरेंट जैसा मज़ा आएगा। अब इसी तरह से मैं और भी Naan बना के तैयार कर लेती हूँ। देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने दूसरा Naan भी बना के तैयार कर लिया। तो हमारी ये मज़ेदार बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी ही Naan वाली प्लेट और पनीर और मटर वाली बहुत मज़ेदार ग्रेवी वाली सब्जी तो तैयार है मेरी प्लेट। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप भी एक बार इसी तरह से घर पर बहुत आसानी से रेस्टोरेंट वाला खाना बनाइए और बगैर परेशानी के, बगैर माइक्रोवेव, बगैर ईस्ट, कुछ नहीं हमने इसमें डाला है और सिंपल से लोहे के तवे पर ही हमने इसे बनाकर तैयार किया है। एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा, टेस्ट कीजिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आके मुझे ज़रूर बताइएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.